Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. कल हमने आपसे एक वीडियो शेयर की थी, वीडियो नंबर 870। अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए, उसमें एक ही वीडियो में हमने आपसे कई सारी जानकारी शेयर की थी। ये मधुकामिनी प्लांट हमने कल आपसे शेयर किया था और इसके बारे में कुछ जानकारी दी थी। तो ये जो है आज हम इस प्लांट को ठीक करने वाले हैं क्योंकि ये पॉट में ज़्यादा नीचे लगा हुआ है और ये प्लांट के लिए सही बात नहीं है, क्योंकि जैसे कि अभी सर्दियां चल रही हैं और सर्दियों में भी बारिश हो रही है लगातार, तो ऐसे में इसमें पानी भर जाता है और कितना भी अच्छा ड्रेनेज सिस्टम हो, कितनी भी वेल ड्रेन्ड सॉइल हो, जो प्लांट है वो मरने की कगार तक आ जाता है और ये प्लांट के लिए अच्छी बात नहीं है। इसीलिए इसको हमें बाहर निकालना होगा और इसको ठीक करने का जो तरीका है वो सबसे अच्छा तरीका रिपॉट करना ही है, क्योंकि अगर आप ऐसे ही इसमें सॉइल बढ़ा देंगे तो जो तना है प्लांट का, यानी कि जो स्टेम है प्लांट का, वो ज़्यादा नीचे चला जाएगा और ज़्यादा नीचे अगर पॉट में इसका स्टेम चला गया तो फिर उसमें फंगस का डर रहता है, क्योंकि ज़्यादा नीचे नमी ज़्यादा हो जाती है प्लांट में और उसकी वजह से Overmoisture की वजह से उसमें फंगस बन जाती है और फिर जब तना ही यानी स्टेम ही सही नहीं रहेगा तो धीरे धीरे प्लांट भी मर जाएगा। तो इस सॉइल में इतनी ज़्यादा नमी हो चुकी है क्योंकि पानी लगातार इसमें बना रहा है, होल्ड हो चुका है, जिसकी वजह से मिट्टी बहुत ही ज़्यादा गीली हो गई है। और जब सॉगी सॉइल हो जाती है तो प्लांट की रूट्स को सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, यानी कि एक तरह से जो प्लांट है वो मरने लगता है और गलने लगता है। तो ये प्लांट के लिए सही नहीं है। इसके इसका सबसे अच्छा तरीका है कि हम इसको रिपॉट कर दें। वैसे तो अभी जनवरी चल रही है, लेकिन अभी इस प्लांट को बचाना ज़रूरी है, नहीं तो ये मर जाएगा। और आप देख सकते हैं कि अंदर सॉइल में कितनी ज़्यादा नमी है। वीडियो में आपको इतना ज़्यादा नहीं लग रहा होगा, लेकिन रियल में ये इतना ज़्यादा गीला है कि इसमें कोई भी प्लांट ग्रोथ नहीं कर सकता। तो देखिए पॉट में ड्रेनेज होल बिल्कुल सही है और जो इस पर पत्थर रखे हुए थे वो भी बिल्कुल ठीक थे, यानी ड्रेनेज सिस्टम अच्छा था और वेल ड्रेन्ड सॉइल भी थी। लेकिन जब आप पॉट में इतनी ज़्यादा जगह रहने देंगे तो उससे पानी भरेगा बारिश में और फिर जो ड्रेनेज होल है उससे एक लिमिट तक ही पानी बाहर जा पाता है, धीरे धीरे करके ही जा पाता है। और जब उसमें लगातार पानी भरा रहेगा तो फिर वो प्लांट के लिए सही नहीं है, उसमें Overmoisture हो जाएगा। सॉइल मिक्सचर के लिए इसमें 60% सॉइल ली है और 40% ही इसमें वर्मी कंपोस्ट हमने मिलाया है, क्योंकि यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट ही यूज़ किया जाता है और जिससे फंगस ना लगे उसके लिए हमने यहाँ पर नीम खली का प्रयोग किया है। और आप देख सकते हैं कि पॉट को हटाने के बाद कितनी ज़्यादा नमी पॉट में से निकली थी जब इसमें मिट्टी थी तो। तो अब ये जो हमारा प्लांट है इसको हम एक्स्ट्रा सॉइल जो है उसको हटा देते हैं, क्योंकि मिट्टी में बहुत ज़्यादा नमी हो चुकी है। तो थोड़ी सी मिट्टी यहाँ से भी रूट्स पर से हटा देते हैं। अभी जनवरी चल रही है, जनवरी में वैसे रिपोर्टिंग नहीं करनी चाहिए, लेकिन अभी इस प्लांट को बचाना ज़रूरी है, नहीं तो ये इसकी रूट्स गल जाएंगी। और इसमें इतनी ज़्यादा नमी है कि अभी लगभग आगे के 20 दिन तक, जैसे कि आज दस जनवरी है तो आगे के 20 दिन तक यानी कि लगभग पूरी जनवरी इसमें पानी नहीं दिया जाएगा, क्योंकि जो सॉइल मिक्सचर हम बना रहे हैं उसमें भी हल्की सी नमी है और जो इसकी रूट्स हैं इसमें जो सॉइल लगी हुई है इसमें भी नमी है। और आजकल मौसम में इतना ज़्यादा धूप नहीं निकलती है तो इतना इसकी नमी लगातार बनी रहेगी। तो इस जनवरी जनवरी तो हम इसमें पानी नहीं देने वाले हैं, तो इसको हम ऐसा का ऐसा रख देते हैं। जो मधुकामिनी है या दूसरे प्लांट्स हैं जो कटिंग से इजीली ग्रो हो जाते हैं, उनकी अगर थोड़ी बहुत रूट्स डिस्टर्ब हो भी जाती हैं तो प्लांट पे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। बस आप जब भी रिपोर्टिंग करें तो प्लांट्स को एकदम से धूप में ना रखें, उसको शेड में ही रखें, क्योंकि फिर प्लांट के लिए सही नहीं होता है। एकदम से जो प्लांट की लीव्स हैं वो खाना बनाने लगती हैं और सारी एनर्जी वेस्ट हो जाती है प्लांट की और वो धीरे धीरे मरने लगता है। इसीलिए आप उसको लगभग दो चार दिन धूप में ना रखें। यहाँ पे धूप इतनी ज़्यादा नहीं लग पाती है, फिर भी हम इसको थोड़ा शेड में ही रखेंगे, बारिश से बचा कर रखेंगे, क्योंकि आजकल बारिश ज़्यादा हो रही है तो इसको अभी साइड में रख देते हैं। तो इस तरह से आप जिसमें भी Overmoisture हो प्लांट को इस तरह से सेव कर सकते हैं। तो जो प्लांट्स फोल्डिंग पर रखे हुए थे वो सभी हटा दिए गए हैं और अब इन प्लांट्स को कुछ इस तरह से लगा दिया गया है, जो कि कल की वीडियो में आप देख आपने देखा ही होगा। तो इससे जगह भी कम घेरते हैं प्लांट्स और अब सही से हम इसको लगा देंगे। जो इंडोर प्लांट्स हैं वो ज़्यादातर यहाँ पर रखे गए हैं, क्योंकि यहाँ पर इतनी ज़्यादा धूप नहीं आती है या जिसको बारिश से बचाना है वो प्लांट्स जैसे कि लिली वगैरह हमने यहाँ पर रखी हुई हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिए। Thank you.